बाबा साहिब कंगाले ने प्रेस कॉंफरेंस आईजित की जिसमें उन्होंने बताया कि विदान सबा क्षित्र में ही आदर्श अचार सनीता लागू होगी नगर निगम और महानगर होने के कारण पूरे जिले में आदर्श अचार सनीता लागू नहीं की जाएगी इसके आग दताओं को लेकर उन्होंने बताया कि राइपूर दक्षिन में 2,70,000 मद दाता हैं जिन में महिला मद दाता क्षेतर में जादा हैं क्षेतर में 233 मदान केंदर हैं जिन में से 227 मदान केंदर में लाइव एस्क्रेनिंग होगी सभी को नमश्कार कल भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा राइपूर नगर दक्षिन विदानसबा सीट के लिए उपचुनाप का कारेकरम की घोशना कर दी गई है और इस उपचुनाप के कारेकरम की घोशना के साथ ही जो है वहाँ पर आदर्श आचरन सहीता प्रभावशिल हो गई है राइपूर नगर दक्षिन विदानसबा सीट अनारक्षित सीट है और जो कारेकरम है वो इस तरह से रहेगा की अधिसुचना का प्रकाशन 18 अक्टूबर को होगा और नामांकन जो दाखिला है वो 25 अक्टूबर से प्रारम होकर 30 अक्टूबर तक के लिए जाएंगे नामांकन पत्रों की जो सविक्षा है वो 28 अक्टूबर को होगी और मद्दान की तिथी 13 अक्टूबर मद्गंडा की तिथी जो है वो 23 अक्टूबर है और तिथी जिसके पूर निर्वाचन संपर्ण करना होगा वो 25 अक्टूबर रहेगा हमने राइपूर नगर दक्षिन विदानसवा शेत रहेतू पुक्ता विवस्ता सुरक्षा और कानून की की है पांच कंपनिया वहाँ पर तैनात की जाएगी और स्ट्रोंग रूम काउंटिंग सेंटर इसी तरह विविन सेक्टर मैजिस्ट्रेट के साथ ये वहाँ पर तैनात रहेंगे जो आयोग के निर्देश है वो मद्दाता पहचान पत्र के माध्यम से ही मतदान होगा और इसके अलावा जो है बारा विविद पहचान पत्रों को भी इस बार निर्वाचर में मानेता रहेगी